नमस्कार, मैं हुआ आजल से और आप देख रहेनमय eps News प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर बारन हो रा है मीडिया में भी चर्चा का विशे बना हुआ है दरस्ल ये वीडियो अप्रधानमंत्री का पापुआ नियू गिनी यात्राा का जहां पर वो पहुँचते हैं एरपोर्ट पर और पापुआ न्यूगिनी के जो प्रधानमंत्री है वो आकर प्रधानमंत्री नरेंद्रु मोदी के पैर चू लेते हैं जिस तरीके से ये तस्विरे आई सोशल मीडिया पर चर्चा का विशे बन गई क्योंकि इतिहास में ये पहली बार हुआ है जब एक देश का प्रधानमंत्री दूसरे देश के प्रधानमंत्री का पैर चू रहा हूँ नमस्कार को लेकर तमाम तरह की खबरे बनती आई हैं कि किस तरीके से विदेश में जाकर प्रधानमंती नरिंद्र मोदी ने नमस्कार को बढ़ावा दिया और किस तरीके से विश्व लेबल पर लोग अब हात नहीं मिलाते बलकि नमस्कार के मुद्रा में अभिवादन करती ह लेकिन जब ये पैर छुने वाला वीडियो सामने आया तो एक इतिहास बन गया अब इस पर तरा-तरा के लोग चर्चाई कर रहे हैं लेकिन आखिर प्रधानमंती नरेंद्र मोदी के पैर पापवा नियूगिनी के प्रधानमंती ने क्यों छुए अब इस पर बड़ा खुलासा हो रहा है जिया इसको लेकर तमाम पत्रकार अपनी अपनी गाय रख रहे हैं अब ऐसे में देश की जानी मानी पत्रकार रुबिका लियाकत ने भी अपनी गाय रखी कोरोना के वक्त गरीब देशों के लिए वैक्सीन भेज कर प्यमना रेंदन मुदी वहां के लोगों के लिए किसी फरिष्टे से कम ना थे विज़ा बताई तो चितरा दिरपाठी ने भी इसको लेकर ट्विट किया वीडियो को पोश्ट करते हुए उन्होंने लेखा कि ये आत्मियता है अपना पत, बेहद लगाओ, भावनाओं से भरी हुई तस्वीरें और ये तब होता है जब सामने वाला शक्स दूसरे देश का प्रधानमंतरी है पापवा नियोगिने के प्रधानमंतरी जेम्स मरापे ने प्रधानमंती नरींद्र मोधी का स्वागत जिस अंदाज में किया वो तो कोई अपने परिवार का व्यक्ति ही कर सकता है पैर चूकर उनके आशिरवाद लेना क्योंकि एक वक्त जब कोरोना के वैक्सीन की मार मची थी तो हिंदुस्तान की तरफ से प्रधानमंती नरींद्र मोधी ने इस प्यारे से देश की मदद की थी जीवन की वो डोज आज रिष्टों की डोर को मजबूत कर रही है कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं अब जिस तरी के से प्रधानमंती नरींद्र मोधी का ये वीडियो सोशल मीडिया पर पेजी से वारल हो रहा है इस पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट करके ज़रूर बताइए झाल